तो यार आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही ज़्यादा कमाल की, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने YouTube video ke Description mein copyright disclaimer को कैसे लगा सकते हैं। आपने बहुत सारे videos के Description में देखा होगा कि वहाँ पे जो है copyright disclaimer वो लोग लगा के रखते हैं। ये copyright disclaimer होता क्या है, पहले तो हम इसके बारे में जान लेते हैं क्या होता है। दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ, ये copyright disclaimer इसलिए हमारे वीडियो में डाला, मतलब Description में डाला जाता है, क्योंकि अगर हमने किसी भी दूसरे चैनल से जो है कोई भी वीडियो यूज़ किया है तो उसका जो ओनर है, उस चैनल का जो ओनर है, मतलब कि उस वीडियो का जो ओनर है, मतलब मालिक है, तो वो हमें copyright स्ट्राइक ना दे दे, इसी डर से हमें लगाना पड़ता है। क्योंकि अगर हमने उसका कंटेंट यूज़ किया, अगर मान लीजिए मैंने किसी भी एक वीडियो को अपने वीडियो में ऐड कर दिया, तो मुझे तो हमेशा ही खतरा रहेगा क्योंकि यार इसका ओरिजिनल जो मालिक है वो हम मुझे copyright स्ट्राइक ना दे दे। Copyright स्ट्राइक का मतलब है कि वो copyright स्ट्राइक भी दे सकता है या फिर copyright क्लेम भी दे सकता है। Copyright क्लेम देगा तो आपका वीडियो तो डिलीट नहीं होगा, बट उस वीडियो की जो अर्निंग है वो लेके जाएगा जो उसका रियल मालिक होगा। ओके, तो copyright स्ट्राइक देगा तो आपका वीडियो ही डिलीट कर दिया जाएगा। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए ही हमारे, हमारे और आपके चैनल के Description में डिस-, disclaimer होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो आज की वीडियो में हम आपसे शेयर करने वाले हैं कि आप YouTube videos के disclaimer को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर कहां से कॉपी करके आप अपने वीडियो के अंदर यूज़ कर सकते हैं। तो सभी स्टेप मैं आपको बताऊंगा, तो इसीलिए इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत मेहनत लगी है। और जिन लोगों ने यार मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो ज़रूर कर लीजिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे, वहीं से मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसा कि यार आप लोग देख सकते हैं हम मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। ओके, तो यार मोबाइल की स्क्रीन पे आ जाने के बाद सबसे पहले तो आपको अपना गूगल को ओपन कर लेना है या फिर गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। तरीका सब सेम है, चाहे तो आप गूगल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर क्रोम ब्राउज़र का भी। तो हम चलिए ब्राउज़र को ओपन करते हैं, क्रोम का जो ब्राउज़र होता है मोबाइल में, और उसे ओपन हो जाने के बाद आपको इसके सर्च में लिखना है YouTube disclaimer. तो चलिए हम यहाँ पे लिख देते हैं YouTube disclaimer. तो आपको भी लिख के सर्च कर देना है YouTube disclaimer, और बहुत सारी वेबसाइट आएंगी, आपको ध्यान से देखना है जो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको एक वेबसाइट मिलेगी support dot Google dot com की तरफ से। यहाँ पे ये देखिए, तो इसी साइट पे आपको क्लिक करना है, यानी कि इस पे आपको क्लिक करना है।
बहुत कुछ जान गया मोबाइल का मास्टर हो गया बिल्कुल।
तो इस पे आपको क्लिक कर देने के बाद जो है disclaimer मिल जाएगा YouTube videos के लिए। तो चलिए हम इस पे क्लिक कर देते हैं।
तो थोड़ा सा वेट करेंगे, इस प्रकार से आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसकी सभी जो है disclaimer आ चुका है <clears throat> मतलब कि copyright स्ट्राइक जो होता है उसके बारे में सभी कुछ लिखा हुआ है कि मतलब यह वीडियो किस पर्पज़ के लिए बनाया गया है। जो भी आप देखते होंगे दूसरों की वीडियो में copyright disclaimer लगा होता है तो उसी प्रकार से ये disclaimer मिल जाता है यहाँ पे। मतलब कि जैसा कि बाकी सारे यूट्यूबर जो है copyright disclaimer को यूज़ करते हैं वहाँ पे, तो उसी प्रकार से यहाँ पे लिखा हुआ है। यही वो disclaimer ओरिजिनल disclaimer है जो कि YouTube videos के अंदर यूज़ किया जाता है Description बॉक्स में। तो अब आपको यार इसे कॉपी करना है। तो आपको कॉपी करने के लिए मैं आपको तरीका बताता हूँ। सबसे पहले तो आपको शुरुआती में ये जहाँ पे copyright लिखा हुआ है यहाँ पे क्लिक कीजिए। ये जो copyright लिखा हुआ है ना, इस पर आपको थोड़ी देर तक आपको उंगली से दबा के रखना है, इस प्रकार से बन जाएगा। दबा के रखेंगे तो इस प्रकार से आ जाएगा। और इस प्रकार से आ जाने के बाद इसे जो है इस प्रकार से खींच लीजिए नीचे की तरफ, जितना भी आप कॉपी करना चाहते हैं उतना खींच लीजिए। ओके, तो यहाँ पे ये देखिए इतना सेलेक्ट हो चुका है, मतलब कि जो हमारा पूरा disclaimer है YouTube videos के लिए, तो वो यहाँ पे कॉपी करने का ऑप्शन आ चुका है। तो इसी कॉपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो ये जो disclaimer है अब ये कॉपी हो चुका है। अब इसे हम अपने YouTube videos की Description में कैसे हम यूज करने वाले हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ से हम सब कुछ यहाँ से बैक कर लेंगे और बैक कर लेने के बाद सबसे पहले तो हम YouTube को ओपन कर लेते हैं। मैं आपको किसी भी videos के अंदर इस disclaimer को यूज़ करके दिखा देता हूँ। तो चलिए अपने चैनल के लोगों पे क्लिक करता हूँ और क्लिक कर देने के बाद your channel पे जाता हूँ। और your channel पे जाने के बाद मैं यहाँ पे किसी भी एक वीडियो के Description में इस disclaimer को डाल के दिखा देता हूँ। ये सभी हमारे ही videos हैं। तो चलिए यार मैं किसी भी एक वीडियो को ले लेता हूँ, जैसे कि मैं इस वीडियो को ले रहा हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ। इस वाले वीडियो के अंदर जो है हम लगाने वाले हैं इस disclaimer को। तो लगाने के लिए हम क्या करेंगे, इस disclaimer को इस वीडियो के अंदर लगाने के लिए हम यहाँ पे तीन बिंदु के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
काहे करी हो न करी।
तो चलिए तीन बिंदु पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिट का ऑप्शन। तो एडिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और क्लिक कर देने के बाद इस प्रकार से ऑप्शन आएगा और ऑप्शन आ जाने के बाद सिंपली यहाँ पे इस वीडियो की Description यहाँ पे दिखाई देगी।
अरे बाँचो।
तो आपको इसी Description पे क्लिक करना है और जहाँ कहीं भी आप इसे पेस्ट करना चाहते हैं disclaimer को, वहाँ पे आप पेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे पेस्ट करना चाहते हैं, थोड़ा सा हम इसे गैप दे देते हैं और यहाँ पे इसे पेस्ट करना बहुत ही आसान होता है, मतलब कि disclaimer जो है इसे पेस्ट करने के लिए हम यहाँ पे उंगली को थोड़ी देर इस पर टच करके रखेंगे और यहाँ पे पेस्ट का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। ये देखिए गाइस, पूरा का पूरा disclaimer जो है हमारा कॉपी हो, सॉरी पेस्ट होके आ चुका है। ये देखिए, जो भी हमने वहाँ से अपने क्रोम ब्राउज़र से जो भी उठाया था disclaimer को, वो यहाँ पे आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ से बैक करके आपको ऊपर सेव का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसे सेव कर दीजिए। तो ये जो हमारा copyright का disclaimer है वो हमारी YouTube videos में सक्सेसफुली लग चुका है। अब जो है हमारे YouTube videos पे कोई भी copyright स्ट्राइक नहीं आएगा। Copyright स्ट्राइक आएगा तो बहुत ही कम चांस होते हैं, मान लीजिए कि लगभग 90% होते हैं चांस कि नहीं आएगा और 10% ही रह जाते हैं कि copyright स्ट्राइक आएगा। तो देखिए कितना आसान है ये सब करना, मतलब कि disclaimer को कॉपी करके अपने YouTube videos के अंदर ऐड करना बहुत ही आसान होता है। तो जैसा कि यार आपने video में देख के सीख ही लिया है कि आप अपने YouTube videos के Description में copyright disclaimer को कैसे ऐड कर सकते हैं और अपने कंटेंट यानी अपने videos की सुरक्षा कर सकते हैं। तो video में सभी जो एक्सपीरियंस था मेरा वो मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से शेयर कर दिया है। तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है इस वीडियो को लाइक करना, क्योंकि यार मुझे तो काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, रोज़ रोज़ नए नए आइडिया सोचने पड़ते हैं कि कल किस टॉपिक पर वीडियो बनाऊँ, कल किस टॉपिक पर वीडियो बनाऊँ। तो इसीलिए हमारी मेहनत का फल एक लाइक दे के और चैनल को Subscribe करके दे देना। और जिन लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो लिंक आपको Description में मिल जाएगा, या फिर आप इंस्टाग्राम पे सर्च कर सकते हैं technical sujeet 21 के नाम से हमारा जो अकाउंट है इंस्टाग्राम का, तो आप वहां पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहां पे भी मैं वीडियो डालता रहता हूं। तो चलिए फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगली वीडियो के साथ, किसी अगली जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।